हाँ चलो चलो।
रानी जी, रानी मुनमुन जी, कहाँ हैं आप? अब हम शारदा, पंडित रामकृष्ण की पत्नी, आपके लिए भोजन लेकर आए हैं। ये रानी जी कहाँ गई हैं?
रानी जी कुछ समय पूर्व ही अपने कक्ष से बाहर गई हैं।
अच्छा रामा, रानी अपने कक्ष से कहीं बाहर चली गई हैं।
क्या? हे भगवान, रानी का कक्ष से बाहर जाना उचित नहीं है। महाराज को सूचना देनी होगी।
ये क्या सुन रहे हैं हम? इतनी व्यवस्था होने के पश्चात भी महारानी मुनमुन गायब कैसे हो गई? कहां जा सकती है वो?
महाराज, महाराज हमने महल का चप्पा चप्पा छान मारा, परंतु महारानी कहीं नहीं मिली। हे भगवान!
महाराज की जय हो। महाराज, मैं स्वयं पहरेदारी पे था। एक ही दासी महल के बाहर गई थी, अन्यथा कोई नहीं।
परंतु इस समय कोई दासी बाहर क्यों जाएगी? रानी के लिए किस दासी को नियुक्त किया गया था? दासी महोदया, शीघ्रता से इस प्रश्न का सटीक और सत्य उत्तर दें।
महाराज, उन्होंने मुझसे दासी के कपड़े मांगे तो मैंने उन्हें दूसरी दासी के कपड़े दिए। उसके बदले में उन्होंने मुझे ये हार दिया।
ये आभूषण? महाराज, इस दासी को काल कोठरी में डाल दिया जाए।
महाराज, हमें बिना समय गंवाए सर्वप्रथम रानी को ढूंढना चाहिए, क्योंकि इस परिस्थिति में रानी का महल से बाहर रहना हर क्षण एक नई विपदा को आमंत्रण देने जैसा है। दासी, आप जाएं।
उचित कह रहे हैं आप पंडित रामकृष्ण, हमें शीघ्र ही।
महाराज की जय हो। महाराज, राजा धर्मपाल वापस महल पधारे हैं और अपनी रानी से भेंट करने के इच्छुक हैं।
नहीं नहीं महाराज, हमें राजा धर्मपाल को रोकना होगा।
रोकना कैसे होगा? महाराज धर्मपाल का अपनी अर्धांगिनी से मिले बगैर रहना असंभव है।
नहीं महाराज, हमें ना केवल उन्हें रोकना होगा, अपितु उन्हें इस बात का भी ज्ञात नहीं होना चाहिए कि रानी इस समय महल से गायब है।
हाँ, सत्य कह रहे हैं। यदि महाराजा को पता चल गया कि उनकी धर्मपत्नी यहां नहीं है तो अनर्थ हो जाएगा। वो युद्ध की घोषणा भी कर सकते हैं।
हाँ महाराज, महाराज राजा धर्मपाल आपके मित्र हैं। यदि वे किसी की बात पर विश्वास कर सकते हैं तो वो केवल आप ही हैं।
हम?
आप कृपया करके उन्हें नियंत्रण में रखें। मैं देखता हूं कि रानी को कैसे ढूंढा जा सकता है।
अच्छा ठीक है, हम प्रयास करते हैं, परंतु पंडित रामकृष्ण आप लोग भी कुछ कीजिएगा। महारानी मुनमुन को शीघ्र अति शीघ्र ढूंढ निकालेगा। हम चलते हैं।
पंडित रामाकृष्ण, वो रानी को खोजने में तुम्हें हमारी सहायता की आवश्यकता तो अवश्य पड़ेगी।
नहीं
नहीं गुरुवर।
मंत्रीवर, मेरे पास एक योजना है,
हाँ बोलो बोलो, क्या योजना है?
उचित समय आने पर आपको अवश्य बताऊंगा गुरुवर। आइए मंत्रीवर।
क्या उचित समय, उचित समय शीघ्र बताइए, योजना क्या है?
सर्वप्रथम हमें उस कक्ष में जाना चाहिए जहां रानी विश्राम कर रही थी, और उस दासी को भी बुलवाइए। हाँ आइए।
जी जी।
निकल गए। ये पंडित रामाकृष्णा की योजना क्या है?
धनी मनी को तो सब ज्ञात है गुरुजी।
हाँ तो बताओ, शीघ्र बताओ।
यही गुरुजी, सदैव की भांति आपको हमेशा नीचा दिखाना और प्रशंसा पुरस्कार प्राप्त करना।
पंडित रामाकृष्णा, तुम भूल रहे हो, जो हमसे चतुराई करता है उसे अधिक मूल्य चुकाना पड़ता है। अब देखना, हम तुम्हारी योजना में सम्मिलित भी हो जाएंगे और किसी को भनक तक नहीं लगेगी। और इस बार शेर का सेहरा हमारे सर पर बंधेगा। <laughs>
हमारे ये मित्र हमसे गले मिल नहीं रहे हैं, अपितु हमारे गले पड़ रहे हैं। हे भगवान, विजयनगर का सम्मान अब आपके हाथों में है। मित्र, कितने प्रसन्न हैं हम आपको देखकर कि जितने समय में कोई एक व्यक्ति, एक साधारण व्यक्ति तिरुपति पहुंच भी नहीं सकता है, उतने समय में आप वहां जाकर पुनः वापस लौट भी आए।
महाराज Krishna Devaraya, हम तिरुपति पहुंचा ही नहीं।
क्यों, क्या हुआ? गलत दिशा में चले गए?
नहीं, जैसे ही हम चित्तूर पहुंचा।
तो फिर लौट क्यों आए? रास्ता भटक गए?
नहीं महाराज, एक देख कर सुनना हो गया, बहुत जोर से आया।
क्या तूफान?
नहीं मित्र,
हमारे महाराज को ना बहुत जोर से रानी मुनमुन की याद आई और स्मरण हुआ कि रानी से पूछा तो भूल ही गए कि बालाजी से क्या क्या उपहार लेके आए, तो पूरे दल को वापस लौटने का आदेश दे दिया।
बस इतनी सी बात?
नहीं मित्र, बहुत बड़ी बात होता। प्रस्थान से पूर्व भी हम रानी को विदाई का नमस्कार ठीक से नहीं कह पाया था।
तो यदि आप अपनी मन्नत पूरी करके आते तो हम आपको आश्वासन दिलाते हैं, हम रानी मुनमुन को ढोल नगाड़ों के साथ आपके साथ विदा करते।
परंतु आप बात को समझ नहीं रहे हैं। ये जो पूजा होती है, मन्नत होती है, ऐसे शुभ कार्यों का एक मुहूर्त होता है, एक समय होता है, वो समय निकलना नहीं चाहिए मित्र।
मित्र, आपका शुभ मुहूर्त अशुभ मुहूर्त वापस आ सकता है, लेकिन रानी के बिना व्यतीत पीड़ादायक क्षण कदापि वापस नहीं आना चाहिए मित्र, इसलिए हम वापस आ गए।
परंतु महाराज धर्म
मित्र, आप हमारी दर्द को हमसे दो गुना अधिक समझते।
दो गुना, वो कैसे?
हाँ मित्र, हमारा एक रानी मित्र, आपका दो दो रानी, इसलिए आप हमारा कठिनाई दो गुना अधिक समझ सकते मित्र।
हाँ मित्र अवश्य समझ सकते हैं, परंतु अब तो बहुत विलंब हो गया, क्या कर सकते हैं?
किया जा सकता है मित्र। बस मित्र आप हमें ये बताएं कि हमारी रानी मुनमुन महल के किस कोने में है। देखना मित्र, रानी को देखते ही हम एक देख थुन्ना।
मतलब चैन आ जाएगा।
हाँ, चैन चला जाएगा, आनी चाहिए।
मंत्रीवर, आप दासी महोदया से कहिए कि रानी मुनमुन के जो आभूषण और वस्त्र इनके पास हैं उन्हें धारण करके उल्टा मुंह करके बिस्तर पर लेट जाएं और किसी के बुलाने पर भी मुड़कर ना देखें। हाँ
अर्थात रानी जी का वेश बनाकर।
हाँ हाँ।
महामंत्री जी, ये वस्त्र और ये आभूषण लेने के लिए रानी जी ने ही हमें विवश किया था।
जैसा कहा गया है वैसा कीजिए, अन्यथा हम आपको दंड देने के लिए विवश हो जाएंगे।
जैसी आपकी आज्ञा।
आइए पंडित रामकृष्ण।
दासी रुको। दासी ये कपड़े और आभूषण लिए क्यों खड़ी है? दासी, ये सब क्या है बताओ, योजना क्या है?
वो महाराज आएंगे तो ये कपड़े और ये आभूषण उन्हें।
बस समझ गए, पंडित रामाकृष्णा की ये योजना है। वस्त्र और आभूषण हमें दो और शीघ्र यहां से निकलो, जाओ।
गुरुजी, रानी जी तो कब का यहाँ से प्रस्थान कर चुकी हैं। अब आप इस मरे हुए सर्प को लेके करेंगे क्या?
मूर्खो, गायब हुई रानी की अंतिम निशानी। हम उन्हें कहेंगे कि रानी तो घूमने गई है और राजा धर्मपाल इन वस्त्रों और आभूषण को रानी की याद समझकर अपने हृदय से लगा लेंगे। <laughs> परंतु हां, ये सब हम स्वयं लंका नरेश तक पहुंचाएंगे और ये सब देखकर वो प्रसन्न हो जाएंगे और हमें पुरस्कार देंगे।
परंतु गुरुजी, क्या आपको यकीन है कि पंडित रामाकृष्णा की यही योजना है?
अवश्य अवश्य।
<laughs> वो कहावत है ना कि कभी कभी भागते भूत की लंगोट भी काम आ जाती है।
वो तो ठीक है गुरुजी, किंतु इतना ध्यान रहे कि कहीं इस चक्कर में आपकी स्वयं की भी लंगोट सुरक्षित ना रहे।
बुला रहे।
सही कहा ना गुरुजी मैंने।
मूर्ख पंडित रामाकृष्णा, अब देखिए आगे क्या होता है।
महाराज धर्मपाल, रानी मुनमुन बड़ी महारानी और छोटी महारानी जी के साथ ढेर सारी बातें करके और घूम के थक गई हैं। उन्हें गहरी निद्रा से उठाना उचित नहीं होगा।
जी, और जब तक आप तिरुपति होकर पुनः लौट कर आएंगे तब तक वो निंद्रा से जाग भी जाएंगी।
हाँ, मन्नत और निद्रा दोनों पूरी हो जाएगी।
जी हाँ, एक तीर दो निशान, मन्नत और निद्रा।
अब मित्र, आना जाना अब सब रानी की एक झलक देखे बिना नहीं होगा।
मित्र मित्र सुनिए, अब महामंत्री जी शरबत का प्रबंध कीजिए।
महाराज, हाँ जी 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 अवश्य।
मित्र मित्र।
दासी, आचार्य, आप यहाँ क्या कर रहे हैं?
क्यों महामंत्री जी, आपकी और पंडित रामाकृष्ण की योजना अनुसार यहां पंडित रामाकृष्ण को होना चाहिए था, है ना? परंतु आप भूल रहे हैं, हम सर्वज्ञानी राजगुरु हैं, हमसे कुछ छिप नहीं सकता
अरे अरे आचार्य, हमने और पंडित रामाकृष्णा ने आपको दूर रहने को कहा था ना, कर दी ना गड़बड़।
है। अर्थात
अरे अर्थात हम ही ने उस दासी को रानी मुनमुन जी के वस्त्र और आभूषण पहनकर मुंह ढककर सोने को कहा था, और ऊपर से महाराज Krishna Devaraya और महाराज धर्मपाल यहीं पे आ रहे हैं। वैसे वो दासी कहाँ है?
दासी दासी तो
हमारे गुरुजी ने भगा दिया, पहले ही भगा दिया दासी को तो।
क्या?
हाँ
हे भगवान, यह क्या कर दिया आपने आचार्य? महारानी मुनमुन जी को ना पाकर महाराज धर्मपाल अवश्य युद्ध की घोषणा कर देंगे, और तो और इस युद्ध का कारण बनेंगे आप।
नहीं नहीं नहीं,
और उसके उपरांत महाराज Krishna Devaraya आपको कठोर से कठोर दंड देंगे, और यदि आपको इस दंड से बचना हो तो आप ही को कुछ ना कुछ करना होगा।
अरे महामंत्री जी, भगवान, ये हमने क्या कर दिया? अब हम क्या करें, क्या करें, क्या करें,
गुरुजी, इस परिस्थिति से बचने का बस अब एक ही उपाय है।
क्या क्या?
आपको, स्वयं आपको रानी का रूप धारण करके बिस्तर पर लेटना होगा।
अरे चुप मूर्खो, हम स्त्री का रूप धारण करेंगे? हम महागुरु राजगुरु तथाचार्य हैं।
गुरुजी, इसीलिए तो करना ही कार्य है, वरना काल कोठरी में जाना अनिवार्य है।
गुरुजी शीघ्रता कीजिए, आपके पास अब इसके अलावा कोई विकल्प नहीं है।
मित्र, मित्र, लंका नरेश।
महाराज, महाराज धर्मपाल की जय हो। महाराज शरबत आपके लिए।
शरबत।
अरे ग्रहण कीजिए महाराज।
हो गया,
महाराज धर्मपाल एक और हमारी तरफ से।
हाँ हाँ हाँ।
महाराज हम अभी आते हैं।
हो गया, चले।
नहीं नहीं, एक मेरी तरफ से भी महाराज। अरे अरे, लीजिए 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 लीजिए।
हो गया, चले अब।
नहीं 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 नहीं, आपने महामंत्री की बात सुनी, आपने पंडित रामकृष्ण की बात सुनी, अब आपका हमारी बात भी सुननी पड़ेगी। मित्र, एक हमारी तरफ से।
हाँ
स्नेह बढ़ेगा मित्र, पीछे।
हाँ
हो गया, अब चले।
अब तो
चलो चलो चलो।
आराम से, आराम से चलें। हम उद्यान में चलते हैं, बहुत अद्भुत उद्यान। महामंत्री जी, मित्र, देखा मित्र आपने, रानी मुनमुन कितनी शांत निद्रा में सो रही है।
हमें सोता हुआ सपने में भी अपनी रानी को देखता प्रतिदिन, परंतु आज हमारा रानी अधिक मोटा अधिक छोटा लगता।
हाँ, आपने बिल्कुल सत्य कहा महाराज। वो क्या है कि हमारे विजयनगर का जल, वायु और भोजन स्वास्थ्य के लिए बहुत हितकारी है, है ना मंत्रीवर?
अवश्य अवश्य।
कुछ ही समय में किसी का भी स्वास्थ्य बढ़ जाता है, इसलिए छोटा दिखने लगता है।
वाह, हमारा रानी के हेतु जो अच्छा वो दुनिया में सबसे अच्छा होता।
हाँ।
मित्र धर्मपाल, अब तो आपने आपकी महारानी मुनमुन को देख लिया है, अब आपको शीघ्र अतिशीघ्र तिरुपति के लिए रवाना हो जाना चाहिए।
मित्र, हमें तिरुपति अवश्य जाता, परंतु पहले अपना पत्नी व्रता धर्म निभाता। बस एक बार रानी को अपने गले लगा लेता तो चैन आता।
रुके रुके महाराज, क्या है कि महारानी गहरी निद्रा में है, उनकी नींद टूट जाएगी।
सत्य कहा रामा, परंतु माथे पे एक चुम्बन तो हो सकता। सोता हुआ भी हमारा रानी कितना सुंदर और मासूमियत का चित्र लगता। पंडित रामा, हम रानी के सर पे हाथ फेरा तो हमको ऐसा लगा जैसे उनके सर पे बाल नहीं।
क्षमा करें महाराज, किंतु अपने हाथों का दोष आप महारानी जी को नहीं दे सकते, है ना?
पंडित राम आप ठीक बोलता, हमारा ही हाथ में खराबी है, हमारा रानी में कोई त्रुटि नहीं हो सकता।
शीघ्र कुछ कीजिए पंडित रामकृष्ण जी,
अन्यथा आज तो हमारे गुरु जी का धर्म भ्रष्ट होके ही रहेगा।
हमारे गुरुजी विजयनगर में मुंह दिखाने योग्य नहीं रहेंगे, कुछ कीजिए।
रुकिए महाराज, महाराज अनर्थ हो जाएगा। यदि आपकी चेष्टा से महारानी आधी निद्रा से उठ गई तो सोचिए क्या होगा। आप ही ने बताया था ना कि उन्हें व्यक्तित्व परिवर्तन विकार है, कुछ भी हो सकता है, पता नहीं क्या होगा।
पंडित रामकृष्ण, आपने रानी का आंख खोलने से पहले हमारा आंख खोल दिया। पहले भी आधी नींद से उठ गई रानी ने रूप धारण किया था।
हाँ।
महाराज Krishna Devaraya, मित्र हो तो आप जैसा। अब हम निश्चिंत हैं कि हमारी रानी यहाँ पे स्वस्थ है, सुरक्षित है। अब हम बिना विलंब किए तिरुपति के लिए प्रस्थान करेंगे।
इक्का दुक्का ठुन्ना।
एक डेका ढूंढना, एक डेका ढूंढना, ये क्या गुरुवर, क्या भेष ये?
व्यक्तित्व परिवर्तन विकार। हाँ, इन्हें भी। हाँ
हाँ हाँ हाँ।
क्या बताऊं राजा धर्मपाल, क्या है कि हमारे गुरुवर के मन में औरतों महिलाओं के लिए इतना आदर और सम्मान है कि कभी कभी तो वो उनके वस्त्र पहनकर स्वयं उनके भांति व्यवहार करने लगते हैं। क्यों गुरुवर? हाँ, व्यवहार करके दिखाइए। अरे दिखाइए।
हाँ हाँ हाँ।
<laughs> अच्छा बस।
वैसे मित्र, आप हमें एक बात बताइए, आप यहां से तिरुपति जाने के लिए कितनी बार रवाना हो गए?
हाँ।
नहीं, आप हमें सत्य बताइए, क्या महारानी मुनमुन ने ऐसी कोई भी मन्नत मांगी है जिसे आपको वहां जाके पूरा करना है?
हाँ।
रानी को प्रेम क्या होता वो आप अच्छे से समझता।
जानते हैं, हमारी तो दो तो है।
हमारी भी तो दो हैं। नहीं,
बस एक बार रानी से हम उनसे मिलकर पूछ लें कि उनको तिरुपति से क्या क्या उपहार चाहिए, फिर हम अपने हृदय में एक विशाल पत्थर रख तिरुपति के लिए प्रस्थान कर जाएगा।
मित्र, जब महारानी अपनी मीठी मीठी निद्रा पूरी कर ले तब हम स्वयं उनसे पूछेंगे कि उन्हें क्या क्या चाहिए वहां तिरुपति से। फिर हम किसी संदेश वाहक को भेजकर आपको वो संदेश पहुंचा देंगे, परंतु आपको इसके लिए जाना होगा तभी ये सब संभव हो पाएगा। चाहिए
ज्यादा है। एक देख चुनना, हमारा रानी इतना बदला कैसे हो गया?
वो क्या है ना कि लंका राजा जी, वो रानी सात्विक भोजन कर रही है, तो सात्विक भोजन जो है वो शीघ्र पच जाता है, इसलिए वो पतली हो गई।
हाँ, क्या है ना राजा धर्मपाल कि प्रेमवश तो हर माँ को अपना पुत्र सदैव पतला ही लगता है, उसी भांति आपको भी प्रेमवश आपकी पत्नी सदैव पतली लगती है। क्यों?
यज्ञ देख धुन्ना पंडित राम संभवतः आप सही कहता। महाराज मित्र, आपके राज्य में हम निश्चिंत हैं। अब हम तिरुपति जाकर ही रुकेंगे।
हाँ। हे भगवान।
मनी,
आपने आज सूझबूझ का प्रदर्शन किया, डूबते को तिनके का सहारा देकर बचा लिया। हाँ।
अद्भुत गुरुवर, आपके शिष्य भी अद्भुत हैं। वैसे हमें शीघ्र अतिशीघ्र महारानी को खोज निकालना होगा, वो भी महाराज धर्मपाल के पुनः लौट आने से पहले। आज हम विजयनगर राज्य के सम्राट ये घोषणा करते हैं, हम आप सभी के समक्ष ये घोषणा करते हैं कि जो भी महारानी को सर्वप्रथम ढूंढ कर लाएगा उन्हें पुरस्कृत किया जाएगा।
प्रणाम गुरुजी।
प्रणाम प्रणाम।
अरे हमारे प्रिय शिष्य मिली।
हाँ गुरुजी मिली।
देखा देखा, हमने कहा था ना वरुण माल, हमारे शिष्य तेजस्वी है। हमें तो लगता है भगवान शिव ने स्वयं हमें ये दिए हैं।
जी स्वामी, जैसा गुरु वैसे ही शिष्य हैं।
हाँ बताओ बताओ धनी मनी।
हम जहाँ जहाँ भी जाते थे आपका नाम वहीं वहीं लेते थे, वहीं वहीं हमें मिली।
अच्छा, हमारे नाम की कीर्ति ही ऐसी है। हाँ, परंतु हमें ये बताओ, तुम उसे यहाँ आवास पर क्यों नहीं लाए?
गुरुजी, हम तो चलते चलते थक गए थे, इसलिए रास्ते में खा लिया।
क्या खा गए? परंतु कैसे?
वो क्या है ना गुरुजी, हम जहाँ जहाँ भी जाते थे आपका नाम लेते थे, भिक्षा मांगते थे। आपका नाम लिया भिक्षा मिली खा गए, आपका नाम लिया भिक्षा मिली खा गए, आपका नाम लिया।
खा गए खा गए।
चुप, दो पैर वाले गधों, हम रानी मुनमुन की बात कर रहे हैं।
अच्छा, तो ऐसा बोला ना गुरुजी। हमने रानी जी को बहुत ढूंढा, बहुत ढूंढा, इतना ढूंढा, इतना ढूंढा। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, हमारा खड़ाऊ भी टूट गया। देखिए, ध्यान से देखिए, परंतु रानी कहीं नहीं मिली, नहीं मिली गुरुजी।
अरे तुम गधों से कोई भी आशा करना मूर्खतापूर्ण कार्य है। हमें सोचने दो, रानी को खोजकर पुरस्कार कैसे प्राप्त करें।
<laughs> इसमें सोचना क्या है गुरुजी, पंडित रामाकृष्ण आपका खेल कर देगा, सारा पुरस्कार वही लेगा, आपको कुछ नहीं मिलने वाला।
परंतु स्वामी, आपको कुछ भी ढूंढने की क्या आवश्यकता है? आप तो जिसे चाहे उसे प्रकट कर सकते हैं।
अच्छा, कैसे?
स्मरण कीजिए स्वामी, हमारा वो सोने का हार जो खो गया था, याद है आपको? आपने कैसे मंत्र उच्चारण करके भस्म फेंका था और चारों ओर धुआं ही धुआं हो गया था, और धुआं छटते ही वो हार सामने था। हम अभी आते हैं।
हैं? हमने कभी कुछ ऐसा किया था?
ले, बुढ़ा फिर से भूल गया।
अरे तो याद दिला देना।
<laughs> गुरुजी आपको याद नहीं अपनी परम भक्त सुदामनी देवी के घर आप कैसे टांग पे दौड़ते हुए गए थे तिनमिनाते हुए?
और गुरुजी आपको ये भी याद नहीं कि आपने उन्हें भेंट चढ़ाया हुआ, अर्थात भेंट किया हुआ गुरु माता का हार उनसे लेकर गुरु माता को लाकर वापस दे दिया था। कुछ याद नहीं रहता आपको गुरु।
चुप मूर्खो, हम चिंतित हैं। पता नहीं रानी किस हाल में है, कहाँ है, कैसे मिलेंगी, कहाँ मिलेंगी।
ये लीजिए स्वामी, ये लीजिए भस्म, और अपने मंत्रों की शक्ति से उस रानी को बुला लीजिए। लीजिए स्वामी।
भस्म ठीक नहीं।
नहीं नहीं स्वामी, ये पूर्णतः ठीक है, ये हमने पिछली बार वाली भस्म से ही शेष बचाया है।
नहीं, अच्छा ठीक है, लाई। ओम ओम।
और गुरुजी, और भूखिए, और भूखिए।
ये हमने क्या कर दिया? आइए आइए रानी मुनमुन, आप सही स्थान अर्थात हमारे निवास पर पधारी।
शिष्यों, शिष्यों देखो, देखो हमारे प्रभु की महानता। अपनी अपनी शक्तियों से उन्होंने रानी को प्रकट किया है और कह रहे हैं आप पधारी हैं। श्रेय भी नहीं लेना चाहते हमारे स्वामी। धन्य हैं आप, धन्य हैं।
कौन मुनमुन? अपने अम्मा को भूल गए तुम?
अरे अम्मा, कौन सी अम्मा, कैसी अम्मा? हमारी एक ही अम्मा थी और हमारी अम्मा को गुजरे तो वर्षों गुजर गए। आप हमारी अम्मा नहीं हो सकती। कैसे हो सकती हैं आप हमारी अम्मा?
पाखंडी, जीते जीते तुमने अपने अम्मा को मार दिया। ये देख मेरे हाथ में क्या है।
ये छड़ी है?
ये छड़ी नहीं, ये तेरी अम्मा का शस्त्र है। इसे भी भूल गया तू?
अरे इसको रानी किसने बना दिया? इसका मानसिक संतुलन बिगड़ गया इसका, मार रही है हमको।
गुरुजी आपका मानसिक संतुलन तो ठीक है ना?
हाँ तो गुरुजी उपयोग में कब लाओगे? भूल गए पंडित रामाकृष्ण ने क्या कहा था?
क्या कहा था? हाँ, पंडित रामाकृष्ण ने कहा था आवश्यकता से अधिक मस्तिष्क का उपयोग हानिकारक होता है।
गुरुजी भूल जाइए कि पंडित रामाकृष्ण ने क्या कहा था। ये याद रखिए कि रानी विक्षिप्त नहीं, व्यक्तित्व परिवर्तन विकार से ग्रस्त है। हाँ,
व्यक्तित्व परिवर्तन विकार।
हाँ,
ये तो पंडित रामाकृष्ण ने कहा।
गुरुजी, अब आपको ये भी स्मरण है कि ये रानी नहीं है, ये आपकी अम्मा है, अम्मा।
अच्छा, ये किसने कहा?
हम कह रहे हैं
ये तो हम कह रहे हैं।
क्यों कह रहे हैं?
गुरुजी, इन्हें अभी अम्मा बने रहने दीजिए।
अरे क्यों बने रहने दें?
गुरुजी, यदि रानी को ना महल में यानी दरबार में ले जाने में कामयाब रहे तो पूरा का पूरा जो पुरस्कार है आपको ही मिलेगा।
अम्मा, अम्मा, हमारी अम्मा,
स्वामी, आप महान हैं। आपने अपनी शक्ति द्वारा सास को रानी के रूप में पुनः जीवित कर दिया। अब हम उनकी वो सारी सेवा करेंगे जो पहले नहीं कर पाए थे। हम जलपान से आरंभ करते हैं।
हमारी जननी, हमारे पिता की धर्मपत्नी, याद आ गया। कैसी है हमारी अम्मा?
चल वहां बैठ और हाथ दिखा। चलो हाथ दिखा, हाथ दिखा।
नहीं नहीं, हम हाथ आगे नहीं करेंगे।
गुरुजी गुरुजी, जितनी अधिक आप मार खाओगे उतना ही अधिक आपको पुरस्कार मिलेगा। खाते रहो, खाते रहो।
अम्मा, ये
बहुत बड़ा हो गया है ना। ये बता, पूजा पाठ में कितना ध्यान है तेरा?
अम्मा, आपको पता है हम राज दरबार में राजगुरु बन गए। चलिए हमारे साथ राज दरबार चलिए और देखिए देखिए हमारे समक्ष कौन कौन झुकता है। अरे
कौन कौन हमारे सामने झुकता है? सदैव दूसरों की झुकने की बात करता है। राजगुरु बन गया है, मानवता का पाठ तो भूल ही गया है। पाठ से याद आया, वो कविता के बारे में बताया था, वो याद है तुझे?
कौन सी कविता? अच्छा, वो कविता अत्यंत सुंदर थी, नाजुक थी, कोमल थी। अरे
पड़ोसी की कविता के बारे में नहीं बात कर रही, सुनने सुनाने वाली कविता की बात कर रही हूँ, जो तुझे प्रातःकाल में सिखाई थी।
प्रातःकाल में कविता?
सुनाओ।
अम्मा, ये कविता पाठ छोड़ो, हम आपको वो ब्रह्मांड के ज्ञान का पाठ सुनाते हैं।
एक कविता याद नहीं रहती, ब्रह्मांड का ज्ञान सुनाएगा। चल मेरे साथ दोहरा। मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, पानी में तैरती खो जाएगी। चल सुनाओ। चलो उस दीवार पे खड़े होके पूरी कविता सुनाओ।
हम नहीं खड़े होंगे।
गुरुजी गुरुजी गुरुजी, कविता बोल दो। केवल कविता बोलने को ही तो कह रही है। कविता बोलते बोलते बीच में दो चार मंत्र ही फूंक देना, ये अचेत हो जाएगी, हम इन्हें लेके महल चले जाएंगे।
आपका काम हो जाएगा गुरुजी।
ठीक है। अच्छा, हम खड़े होते हैं।
हम मारना नहीं, मारना नहीं, हम बोलते हैं, हम बोलते हैं। अब हाँ, मछली मेरी नानी है, जीवन मेरा पानी है।
तत्थु गलत बोल रहे हो।
हाँ हाँ रानी जी, मतलब अम्मा, अम्मा हमारे गुरुजी एकदम सही कहते हैं। जब से इनके जीवन में पंडित रामा आया है तब से इनका जीवन पानी पानी हो गया है। गुरुजी ठीक से सुनाइए ना, अरे आपके चक्कर में मुझे मार खानी पड़ रही है।
हाँ हाँ, मछली में ही पानी है, सौदामिनी मेरी रानी है।
एक साधारण कविता आती नहीं, राजगुरु कैसे बन गए?
मछली में ही पानी है, जीवन उसका मनमानी है, पास जाओ तो सो जाती है, हाथ लगाओ तो खो जाती है।
ये तो वही वाली बात हो गई, जल बिना मछली और कविता बगैर हमारे गुरुजी।
तत्थु बेटा।
हाँ अम्मा।
आजा यहाँ आजा।
हाँ अम्मा, अम्मा बहुत लगी अम्मा।
अच्छा बहुत लगी तुझे, इधर आजा, इधर खड़ा हो जा, सब ठीक हो जाएगा, इधर खड़ा हो जा। जब तक इसे दंड नहीं मिलेगा ना तब तक ये सुधरेगा नहीं। उठक बैठक करो।
नहीं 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 अम्मा, नहीं अम्मा, नहीं नहीं, उठक बैठक नहीं, उठक बैठक से वो पाचन बिगड़ जाता है।
तुम उठक बैठक करोगे और वो भी 100 तक मैं गिनूंगी। चल शुरू हो जा।
कर लो गुरुजी कर लो, महाराज का पुरस्कार पाने के लिए उठक बैठक तो कर ली है, कर लो।
चल शुरू हो जा। 1 2 3।
नहीं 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 नहीं, त्रुटि हो गई, त्रुटि हो गई, पुनः आरंभ करेंगे। हाँ।
अरे कहाँ त्रुटि हो गई, ठीक तो कर रहे हैं हम।
नहीं नहीं गुरुजी बिल्कुल ठीक नहीं कर रहे, हम पुनः आरंभ करेंगे।
मैं धनी धनी मैं करवाता हूँ। मैं गुरुजी मैं गिनती गिनता हूँ, आप कीजिए। चलिए चलिए नीचे बैठिए। 1, हाँ, फिर नीचे बैठिए। 2, 3, नीचे बैठिए। 3, ठीक से करिए। हाँ फिर उठिए अच्छे से। हाँ 4।
हे ईश्वर, ये आप क्या कर रहे हैं स्वामी?
वो क्या है ना गुरु माता, आपकी प्रिय सासू माँ ने हमारे गुरुजी को दंड दिया है। वो कहती है जब तक गुरुजी उठक बैठक नहीं करेंगे वो दरबार में नहीं जाएंगी।
परंतु अम्मा है कहाँ?
कहाँ गई, किधर गई हमारी अम्मा, अर्थात लंका की रानी, अर्थात हमारा पुरस्कार।
गुरुजी आपको मुर्गा बना के मुर्गी फुर्र हो गई।
हम पुनः प्रकट करेंगे।
बस करो गुरुजी।
रानी मुनमुन को किसी भी तरह ढूंढना होगा, अन्यथा अनर्थ हो जाएगा।
रामा, रामा, हम तुम्हें ही ढूंढ रहे थे।
हाँ, क्यों, किस प्रयोजन से?
विजयनगर में डाकू घुसा है।
डाकू?
हाँ, गुंडप्पा ने स्वयं अपनी आंखों से देखा, पूरे विजयनगर में भगदड़ मच गई है।
अलावा मैंने देखा दातू दातू नहीं है, दातू लानी है, वो भी आते रहे। उतने में तो भी देते नहीं है।
क्या सोच रहा है रामा?
मैं सोच रहा हूं कि कहीं ये डाकू रानी मुनमुन तो नहीं।
रामा, तू तो बड़ी दूर की सोच रहा है।
संभवतः मेरा अनुमान सच है बंधु। गुंडप्पे, वो दिखने में कैसी थी?
मैं तब्दीला ने बादल में डाला था, वहां पे मैंने उसकी एक झलक देखी थी। धोले पर सवाल थी, माथे पर काला टीका था और हाथ में ताबूत थी।
<laughs> कितने कितने अवसर दिए मैंने तुम्हें सुधरने के, लेकिन तुम लोग बाज नहीं आते। डाकू रानी ज्वाला देवी का अपमान किया है तुम लोगों ने। गिरोह के काम में इतने व्यस्त रहते हैं, हमारे पास प्रत्येक दिन यहाँ आने का समय नहीं है। बड़े ही दायित्वहीन और कामचोर लोग प्रतीत होते हो। तुम लोगों के पास कुछ अनुशासन है कि नहीं? भला तुम लोगों के साथ एक डाकू रानी जीवन कैसे निर्वाह करे?
ज्वाला, बंद करो अपने मुख से मंगल ज्वाला का निकालना। सार्वजनिक तौर पे विजयनगर में ऐसा करना काला कारनामा माना जाता है और इसके लिए मैं तुम्हें दंड भी दे सकता हूं, कारावास में बंद कर सकता हूं।
ये क्या उपदेश दे रहे हो? साफ साफ कहो कि तुम्हें तुम्हारा भाग चाहिए। गांव बसा नहीं और भिखारी आ गए।
क्या कहा? भिखारी? मैं विजयनगर का नगर कोतवाल हूं और तुम्हारी इस उदंडता के लिए मैं तुझे अभी बंदी बना सकता हूं। बचाओ बचाओ सैनिकों, अरे भाग गए क्या?
मछली जग की रानी है, जग की नहीं किसकी रानी है? हाँ, मछली मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, यही उसकी कहानी है। अम्मा को सुनानी है और मार नहीं खानी है, और मार नहीं खानी है।
गुरुजी, यदि अपनी आंखें साथ लाएं तो दोनों आंखों से देखिए, ये आपकी अम्मा नहीं है, डाकू ज्वाला देवी है, डाकू ज्वाला देवी।
ध्यान से देखिए गुरुजी।
हाँ।
पधार रहे हैं।
हाँ, इसी मार्ग से पधार रहे हैं। महामंत्री जी, ये महाराज धर्मपाल तो अद्भुत है। इन्होंने लंका में प्रतीत होता है कहीं जाने की शिक्षा प्राप्त नहीं की है, केवल आने की शिक्षा प्राप्त की है।
महाराज, हमें ज्ञात नहीं है क्योंकि हम कभी लंका गए नहीं ना।
महामंत्री जी, हमें शीघ्र ही कुछ करना होगा। यदि वो यहाँ पहुंच गए और ये सब देख लिया तो यहीं युद्ध छेड़ देंगे वो। कुछ करना होगा महामंत्री जी।
जी जी जी।
पंडित रामकृष्ण,
महाराज, महाराज, महाराज,
पंडित रामकृष्ण, महाराज धर्मपाल जी इसी मार्ग से आ रहे हैं यहाँ पर।
क्या?
उन्हें रोकिए, कुछ कीजिए शीघ्र।
हाँ,
परंतु महाराज धर्मपाल को रोकना संभव होगा?
मैं कुछ करता हूँ महाराज।
नहीं पंडित रामकृष्ण, वो तो नहीं रुकेंगे। आप एक कार्य कीजिए, महारानी मुनमुन को यहाँ से लेकर चले जाइए।
हाँ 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 हाँ, हे भगवान। गुरुवर, राजा धर्मपाल फिर से वापस आ रहे हैं और इसी ओर आ रहे हैं।
विजयनगर वालों, ये मेरी अंतिम चेतावनी है, अन्यथा हर एक निवास में लूटमार मचेगी, कोहराम होगा। तुम लोग मुझे जो सामान देते हो उसके बदले में मैं तुम लोगों को ऐसे प्राणियों से बचाती हूँ। तुम लोगों को सुरक्षा चाहिए या नहीं? क्या मैंने तुम लोगों से 9 लाख हार मांगा है या फिर लंका के आभूषण मांगे हैं, वस्त्र मांगे हैं? बताओ।
नहीं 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 नहीं
नहीं नहीं नहीं नहीं नहीं नहीं नहीं ना ना।
एक बार तो मुझे छोड़ दे, फिर मैं तुझे बताता हूं कि तू कितनी बड़ी डाकू है और मैं कितना बड़ा कोतवाल हूं।
महामंत्री जी, इस कोतवाल को ना कोड़े लगाए जाए, मूर्ख कहीं का।
कोतवाल मूर्ख।
कोतवाल जी चुप हो जाइए, बंधे हुए हैं इसलिए बचे हैं, अन्यथा एक चाबुक मारकर आपकी काया पलट कर देगी।
अच्छा
हाँ।
जो हमारा संदेश है वही आदेश है।
डाकू ज्वाला देवी की
हर हर महादेव।
हर महादेव। पंडित रामाकृष्ण, ये क्या मुसीबत है। एक और ये लड़ाकू, दूसरी ओर वो बेकाबू, और बीच में फंस गए हम सब।
हाँ।
महाराज, महाराज धर्मपाल आ गए, सब समाप्त हो गया महाराज, सब समाप्त हो गया।
है किसी के साहस में इतना दुस्साहस जो हमसे टकराने की सोचे, वो एक कदम आगे बढ़ाए।
तुम लालची और पाखंडी हो ये तो ज्ञात था, लेकिन निश्चित मृत्यु की तरफ एक कदम आगे बढ़ाकर तुमने ये भी दिखा दिया कि तुम उच्च कक्षा के मूर्ख हो।
हम कब आगे हुए? ये हम आगे कैसे आ गए? हम आगे नहीं बढ़ सकते, हम तो कदापि व्यर्थ में आगे पीछे होते ही नहीं। हम तो वर्षों से जहां थे वही हैं। अब अर्थात वो हम राजगुरु थे, राजगुरु हैं और राजगुरु रहेंगे। देखिए हमारा स्वभाव है, हम जहां खड़े हो जाते हैं अंगद की तरह पांव जमा लेते हैं।
परंतु तुम सबसे एक कदम आगे हो।
हाँ, वो इनकी धरती पीछे खिसक गई। वो क्या है ना कि हम भगवान शिव के बहुत बड़े भक्त हैं, तो भगवान शिव चाहते हैं कि हम सदैव एक कदम आगे रहें, तो भगवान शिव ने इनकी धरती एक कदम पीछे खिसका दी। <laughs>
वाह, हमें मूर्ख समझा है, अब तेरा बचना असंभव है।
नमस्कार मित्र।
नमस्कार।
नमस्कार महामंत्री जी।
नमस्कार महाराज धर्मपाल।
नमस्कार, नमस्कार महाराज धर्मपाल, नमस्कार।
लंका नरेश महाराज धर्मपाल जी, प्रसन्नता हुई आपको देखकर। वैसे हमारे अनुमान से तिरुपति बालाजी तो आप इस बार भी नहीं पहुंच पाए होंगे। महामंत्री जी, हमारे विचार से महाराज धर्मपाल जी विजयनगर राज्य में इतनी बार आए और गए हैं कि अब तक तो उन्हें विजयनगर राज्य में प्रवेश करने का प्रत्येक मार्ग ज्ञात हो गया होगा।
महाराज <laughs> सत्यवचन महाराज, सत्यवचन। परंतु आप कहना क्या चाहते हैं?
कहना नहीं, पूछना चाह रहे हैं कि इस बार आप महाराज कहां से लौट कर आए हैं?
मित्र, हमें चित्तूर पहुंच गया।
और वहां से लौट कर आ गए?
नहीं, और वहां से भी आगे बढ़े और तिरुमाला की पहाड़ियों तक पहुंच गया। वहां से ये देख कर थुन्ना हो गया।
राजा जी कह रहे हैं जैसे ही पहाड़ की चढ़ाई पर पहुंचे तो पुनः रानी की याद आई, तो नीचे से ही हाथ जोड़कर वापस लौट आए।
हे भगवान, महाराज इनकी याद ना हुई, समंदर की लहरें हो गई। एक जाती है, अनेकों आती हैं।
महाराज धर्मपाल, इस बार मुनमुन जी की याद आने का कारण विशेष तो रहा होगा।
क्या होता, जब हम जाता तो रानी सोया होता, हम ठीक से देख भी नहीं पाता, कोई बात नहीं कर पाता, इसलिए हमको वहां रानी का बहुत याद आता।
पंडित रामाकृष्ण, हम इस घोड़े पर यहाँ क्या कर रहे हैं?
डाकू ज्वाला देवी।
डाकू ज्वाला देवी? हमने एक डाकू के वस्त्र क्यों धारण किए?
एक देख का थुन्ना रानी जागा।
रानी क्यों जागा? निद्रा पूरी हुई, रानी जग गई।
गुरुवर, महाराज पूछ रहे हैं कि रानी को जगे हुए अधिक समय व्यतीत तो नहीं हुआ?
समय तो अधिक व्यतीत नहीं हुआ, लेकिन जितना भी व्यतीत हुआ अत्यंत कष्टदायक था। क्या बताएं महाराज धर्मपाल, रानी ने छड़ी मार मार के हमें छठी का दूध याद दिला दिया, कोड़े मार मार कर हमारी हड्डियां हिला दी। जब कुछ नहीं मिला तो तलवार चला के वायु को ही काट डाला। अरे महाराज, आपकी रानी रानी नहीं, प्रलय है। हम तो कहते हैं यदि गलती से वो रणभूमि में चली गई तो दो चार सेनाओं को अकेले धूल चटा देंगी। हाँ, हमारी तो छोड़िए धर्मपाल जी, महाराज श्री Krishna Devaraya जी भी।
एक देख का थुन्ना गुरुवर।
महाराज जी जानना चाहते हैं कि तथाचार्य जी क्या कह रहे हैं।
हाँ, हम ये कहना चाहते हैं।
वो मित्र ये कहना चाह रहे हैं कि जब महारानी जी अपनी लंबी गहरी और शांत निद्रा से जागृत हुई तो वो अत्यंत प्रसन्न थी, इतनी खुश थी, इतनी खुश थी कि उन्होंने हम सभी को अपने वीर रस, अपने जो सभी कलाएं हैं उनकी निपुणता के विषय में विस्तार में बताया और हम सब अत्यंत प्रभावित हुए, अत्यंत प्रसन्न हुए। और गुरुवर तो इतने प्रभावित हुए, इतने प्रभावित हुए कि आप स्वयं सुन सकते हैं उनके मुख से क्या कहा उन्होंने। गुरुवर
<laughs> क्या बताएं आपको।
ओहो,
यह सुनकर हम यक डक धुन्ना हो गया।
महाराज कह रहे हैं कि वो अति प्रसन्न हुए।
मनी मनी मनी, सोच, सबसे पहले तो छड़ी, छड़ी के बाद चाबुक। अब यदि रानी अपनी किसी और कला का स्वाद हमारे गुरुजी को चखाए तो।
यक डेका थुन्ना महाराजा।
रानी की इतनी प्रशंसा सुन राजा जी शीघ्र मिलना चाहते हैं।
अवश्य।
रानी मुनमुन, अब आप कैसा अनुभव कर रही हैं?
मैं ठीक हूँ, बस थोड़े चक्कर आ रहे हैं।
अरे रानी मुनमुन, अरे सुनिए बहन, अरे इधर आइए, इधर आइए। आप जरा रानी मुनमुन को संभालिए, मैं इनके लिए डोली की व्यवस्था करके आता हूँ। हाँ, संभाल के, संभाल के, अरे संभाल के। पालकी आ गई है, कृपया रानी मुनमुन को पालकी पे बिठाए। संभाल के। प्रणाम महाराज। महाराज, रानी मुनमुन अब व्यक्तित्व परिवर्तन विकार के प्रभाव से बाहर है। हमें तुरंत महल पहुंचना चाहिए, इससे पहले कि कुछ अनुचित हो जाए। वो भी महल ही जा रही हैं।
शीघ्र ले जाइए।
एक डेका थोड़ना।
राजा जी चाहते हैं कि डोली को रोक दिया जाए।
डोली रोको।
रुकिए रुकिए महाराज, आपने डोली क्यों रुकवाई है? कोई कार्य है तो मुझसे कहिए।
एक डेका थोड़ना। हमको ऐसा लगता क्यों कि हमारा रानी इधर आए?
नहीं नहीं नहीं, महारानी मुनमुन जी इस डोली में नहीं हो सकती।
मित्र, हमें ज्ञात है क्या हो रहा है। आप अपनी महारानी जी से इतना प्रेम करते हैं, इतना अधिक प्रेम करते हैं कि आपको अब हर जगह महारानी जी ही दृष्टिगत होती है।
एक देख थुन्ना।
हाँ, हम समझ गए। मित्र ये कह रहे हैं कि अब हमें यहाँ से प्रस्थान करना चाहिए।
हाँ चलिए, आइए चलिए आइए।
महाराज नहीं, राजा जी कह रहे हैं कि एक बार डोली में देखकर जांच लें कि रानी है कि नहीं।
महाराज रुकिए, ये डोली कहीं जा नहीं रही है, यहीं रुकी हुई है। इस डोली का पर्दा हटाने से पूर्व जरा रुकिए और सोचिए कि किसी पराई स्त्री को डोली में बैठे देखना क्या आपके धर्म, आपकी पत्नी व्रता धर्म के अनुरूप है? हाँ, और ये भी तो सोचिए कि जब महारानी मुनमुन को इस विषय में पता चलेगा तो आपके बारे में क्या सोचेंगी।
एक देख थुन्ना पुरस्कार
है क्या रानी ये सब जानकर आपको पुरस्कार देंगी?
नहीं गुरुवर, कहने का तात्पर्य है कि पंडित रामाकृष्ण ने हमको अनुचित करने से सही समय पर रोक लिया, इसलिए हम पंडित रामाकृष्ण को पुरस्कार करेगा।
पुरस्कार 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 फिर पुरस्कार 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 पुरस्कार।
अरे धन्यवाद महाराज, धन्यवाद।
गुरुजी सीखिए कुछ, पंडित रामाकृष्ण से तो सीखिए। एक तरफ जहाँ हमारे महाराज बौखलाए हुए हैं, वहाँ पंडित रामाकृष्ण दूसरे देश के महाराज से भी पुरस्कार प्राप्त कर रहे हैं।
और आपको क्या मिला? रानी की गर्मा गर्म छड़ी। अरे चुप रहो मूर्खों, मत याद दिलाओ, याद आते ही पीड़ा होने लगती है।
महाराज, रानी मुनमुन अभी भी अचेत अवस्था में है। जब तक उनकी चेतना पुनः वापस नहीं आ जाती, हमें महाराज धर्मपाल को उनसे ना मिलने देने का कोई उपाय करना होगा।
महामंत्री जी, राजद्वार पर एक लंबी आरती होगी, शीघ्र उसका आयोजन किया जाए।
महाराज। अवश्य महाराज। परंतु महाराज आरती किसकी उतारनी है?
आपकी।
अच्छा जी,
महामंत्री जी, जब तक महारानी मुनमुन को होश नहीं आ जाता है, हमें महाराज धर्मपाल को उलझाए रखना होगा। अब समझे?
समझ गए महाराज, समझ गए।
शीघ्र कीजिए।
महाराज आरती की थाली सजी हुई है, परंतु इतनी लंबी आरती उतारेगा कौन?
आचार्यवर उतारेंगे आरती।
जी महाराज, हम?
हाँ गुरुवर, राज दरबार में कभी भी कोई महापूजा होती है तो भगवान की आरती कौन उतारता है?
जी महाराज, हम ही करते हैं।
ये हमारे विशेष अतिथि है और अतिथि जी, तो आरती कौन उतारेगा?
देवो भवा। जी महाराज, हम ही करेंगे, क्योंकि अतिथि देवो भवा, ये तो हमारी संस्कृति है।
जी आइए।
जी। लेना देना
ये लीजिए।
धन्यवाद।
एक टेक तुन्ना।
हम समझ गए महाराज, हम समझ गए। अब की बार आप आरती का अर्थ समझना चाहते हैं ना, है ना?
अवश्य राजा जी, अवश्य। आरती करने के बाद ही हमारे गुरुजी बता पाएंगे।
महाराज जी कह रहे हैं कि रानी मुनमुन जी दिखाई नहीं दे रही हैं, कहाँ हैं?
क्या भला है ये नाडी का ठुन्ना।
क्या गुरुवर?
महाराज हम कह रहे हैं आ जाएंगी रानी, आ जाएंगी, थोड़ा धीरज धरो। अब आरती करते समय तो हम उन्हें खोजने नहीं जा सकते।
गुरुवर, आरती रुकनी नहीं चाहिए।
जी महाराज, जान चली जाएगी परंतु आरती नहीं रुकेगी।
संभल के, संभल के। रानी मुनमुन, हम महल तक आ गए हैं, कृपया बाहर आ जाएं। रानी मुनमुन जी, हम महल पहुंच गए हैं, कृपया बाहर आ जाएं। रानी मुनमुन, रानी मुनमुन, अरे अरे
पंडित रामाकृष्णा जी, रानी डोली के भीतर ही थी।
हाँ, अरे परंतु अब नहीं है। इसका अर्थ है कि वो फिर से गायब हो गई हैं। अरे अब फिर कहां से ढूंढूं उन्हें?
हैं? बुझ गया, दिया बुझ गया। धन्यवाद।
धनी मनी,
जी महामंत्री,
जाओ गुरुवर को संभालो, आरती नहीं रुकनी चाहिए, जल्दी जाओ।
महाराज, आरती जारी रहनी चाहिए।
पंडित रामकृष्ण, डोली अब तक महल में नहीं पहुंची है।
डोली तो पहुंच गई महाराज, किंतु रानी मुनमुन नहीं पहुंची, वो बीच मार्ग में ही गायब हो गई हैं।
क्या गायब? पुनः गायब हो गई? ये महारानी मुनमुन हमारे साथ गायब गायब क्यों खेल रही है? अब पता नहीं कहाँ गई होगी वो।
पता नहीं महाराज, वैसे भी रानी मुनमुन कौन सा सीधे मार्ग पर चलती है कि जिसका अनुमान लगाया जा सके।
परंतु गुरुवर, आरती चलती रहे।
अतिथि देवो भव।